करें, योगी के बाप की उत्तर प्रदेश नहीं है, योगी के बाप की भाजपा नहीं है, योगी हमारे यहाँ किराएदार है। कहाँ है? जो एक साख बनी थी सरकार की कि अपराधी अगले चौराहे पे मार दिया जाएगा, लगा कि अपराधी हमको अगले चौराहे पे मार।
ब्राह्मण बोल रहा है। मंजूर नहीं है। ब्राह्मण की एक ताकत है, ब्राह्मण इसका बदला लेके रहेगा। सरकार हिल जाएगी। सरकार क्या सीबीआई जांच के कराए थे या अभी जो अतीक वगैरह मारे गए, क्या सीबीआई जांच हुई थी? ऐसा क्यों सीबीआई जांच क्यों हो? उसका इनकाउंटर इनकाउंटर क्यों नहीं किया? इनकाउंटर नहीं किया जाएगा तब तक हम लोग पीछे नहीं हटेंगे।
योगी बाबा तुलसीदास जी को मानने वाले, भगवान राम को मानने वाले हैं, जिसमें ये भी कहा गया कि ब्राह्मण और गौ की हत्या नहीं होनी चाहिए, लेकिन इनकी सरकार में ब्राह्मण और गौ दोनों सुरक्षित नहीं है। गौशालाओं में जाकर आप देखते होंगे।
इस समय पूरे प्रदेश में Ghanshyam Tiwari हत्याकांड को लेकर हाहाकार मचा हुआ है, जिसको लेकर समाज के हर व्यक्ति में आक्रोश है। कैसे कोई तालिबानी तरीके से किसी की हत्या कर सकता है। GV News आपको Ghanshyam Tiwari की आखिरी वो शब्द उनकी पत्नी की जुबानी सुनाएगा, जिसमें उन्होंने बहुत बड़ा खुलासा किया है। आखिर Ghanshyam Tiwari ने आखिरी वो शब्द अपनी पत्नी से क्या बताए? जिस तरह से Ghanshyam Tiwari की ड्रिल से ट्रिल करके उन्हें मौत के घाट उतारा गया और यह पूरी कहानी जो है भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा कार्यालय में क्या गठित हुई, क्या वहां से यह कहानी गढ़ी गई, आखिर कैसे एक अपराधी इतने बड़े अपराध की दुनिया में रहा और उसे नेताओं के संरक्षण लगातार मिलते रहे। लेकिन जिस तरह से Ghanshyam Tiwari की हत्या हुई, इसको लेकर ब्राह्मण समुदाय में और भी जो समाज के लोग हैं उनमें काफ़ी आक्रोश है। आइए देखते हैं GV News की पूरी रिपोर्ट।
ब्राह्मण समाज तीस तारीख को अगला यही सामने तीस तारीख को एक कार्यक्रम रखा हुआ है। अगर उसके पहले इनकाउंटर नहीं कराते हैं तो फिर तीस तारीख को हम लोग निर्णय ले लेंगे। इनका इनकाउंटर जब तक नहीं होगा तब तक हम लोग पीछे नहीं हटेंगे। सरकार को गिरा के छोड़ेंगे, सरकार को हिला देंगे। ये ब्राह्मण समाज छोड़ने वाला नहीं है। ब्राह्मण बधुआ मंजूर नहीं है। ब्राह्मण किसी का सरकार नहीं है, ब्राह्मण किसी का बंधुआ नहीं है। ब्राह्मण।
मैं विजय दुबे लम्भुआ से और इस परिवार से मेरा रिश्ता रहा है। मैं मेरा अपना विचार है कि ब्राह्मण ही एक ऐसा है जो बिना मतलब के वही एक राष्ट्र की बात चाहता है, राष्ट्र की बात करता है। बाकी स्वार्थवश लोग जो है, जब कोई अपना आ जाता है तो लोग बदल जाते हैं। जैसे यहाँ मेनका गांधी के साथ जब मेनका गांधी चुनाव लड़ी थी तो यहाँ कोई दूसरी जात का जो है वो छोड़ करके अपने के साथ सोनू मोनू के साथ चला गया, सोनू सिंह के साथ।
जी जी जी।
लेकिन ब्राह्मण राष्ट्रवादी होता है, वो चाहे मारा जाए, चाहे योगी मरवाएं या कोई भी मरवाए, वो राष्ट्रवादी वही होता है, बाकी सब मौका परस्त होते हैं। और योगी बाबा तुलसीदास जी को मानने वाले, भगवान राम को मानने वाले हैं, जिसमें ये भी कहा गया कि ब्राह्मण और गौ की हत्या नहीं होनी चाहिए, लेकिन इनकी सरकार में ब्राह्मण और गौ दोनों सुरक्षित नहीं है। गौशालाओं में जाकर आप देखते होंगे,
ये बड़ा सवाल,
ड्रिल पड़ रही है उनकी।
इतना तो मुगल नहीं करते थे जो आज गाय और ब्राह्मणों के साथ हो रहा है।
जी जी बिल्कुल। और, और बेटियों के साथ जो अत्याचार हो रहा है औरतों के साथ।
योगी जी मौन हैं। मेरा एक संदेश, मेरा एक संदेश योगी जी के पास जाना चाहिए, आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से मैं यही कहूँगा कि जिस तरह से महात्मा गांधी ने अंग्रेज़ों के लिए एक नारा दिया था, अंग्रेज़ों भारत छोड़ो, उसी तरीके से अगर घनश्याम, डॉक्टर Ghanshyam Tiwari हत्याकांड में हमको, हमारे ब्राह्मणों को, उनके परिवार को, उनकी विधवा को योगी जी न्याय देने में अक्षम असफल होते हैं, तो हमारा, हमारे ब्राह्मणों की तरफ से भी अगले चुनाव में लोकसभा और विधानसभा में एक नारा होना चाहिए, ब्राह्मणों भाजपा छोड़ो।
आरोप आपका बड़ा है।
भैया पहले तो इसे हम एक श्रेय देंगे अपने माननीय पत्रकार बंधुओं का, ये जागरूक न होते तो ये हत्या दुर्घटना दिखा के पुलिस अधीक्षक महोदय तय कर लिए थे। इनके बयान आ गए थे कि यह संदिग्ध चोट है। हम क्यों आंदोलन करते? हम भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी हैं, तहरीर लिए कहाँ?
नहीं
यही पीड़िता डॉक्टर साहब के साथ रो रही थी, एक नाम ले रही थी। हमारे विधायक माननीय देवमणि जी ने कप्तान से कहा कि इसकी सुन लीजिए, तुरंत की बात है। इन्होंने कहा ऑफिस में सुनेंगे। पुलिस की संवेदनहीनता इस कदर बढ़ गई कि आम जनमानस सड़क पे आ गया। जो एक साख बनी थी सरकार की कि अपराधी अगले चौराहे पे मार दिया जाएगा, लगा कि अपराधी हमको अगले चौराहे पे मार देगा।
योगी साहब, योगी
और न्याय देखिए, हम ये नहीं करें, योगी के बाप की उत्तर प्रदेश नहीं है, योगी के बाप की भाजपा नहीं है, योगी हमारे यहाँ किराएदार हैं। हम मुख्यमंत्री बने, भारतीय जनता पार्टी मेरे बाप की है, पहले जानिएगा, दो तीन गलतफहमी नहीं पालना चाहिए। योगी कुछ है नहीं, योगी को हमने चुना, बहुमत दल का नेता बना के उन पे एहसान किया, हम उनके आदमी नहीं हैं। उत्तर प्रदेश में स्वच्छ प्रधान, सपा हमने लिखा था जलता उत्तर प्रदेश, भारतीय जनता पार्टी आ गई। भारतीय जनता पार्टी में जिस प्रकार से नृशंस हत्याएं हो रही हैं, हम मान लेंगे कि सरकार नहीं है। इसमें ये देश के गौरव अटल बिहारी वाजपेयी के हम लोग कार्यकर्ता हैं, किसी आदमी के होते तो आंदोलन न करते। और बता दें, सरकार को आप खराब कह सकते हैं, कार्यकर्ता राकेश जी हैं, आंदोलन कौन कर रहा है? वही कर रहा है जो आंदोलन करके इनको सत्ता में लाया। आंदोलन करने का दा पत्रकार क्या कर रहे हैं? इनको सरकार के दबाव में है। जितनी खबर आपने लगाई, कई करोड़ नेता खर्च करता ना होता। आप लोग जूझ रहे हो क्यों? दर्द है, भाई की हत्या है। हम 30 तारीख को तिकोनिया पार्क में अपने भाई की हत्या में श्रद्धांजलि के बहाने इतने आंसू बहाएंगे तिकोनिया पार्क भर जाएगा।
भर जाएगा।
और बता दें, न्याय अन्याय, हम न्याय अन्याय, न्याय बड़ा नहीं, फिर बहुत बड़ा।
मतलब बड़ा बड़ा सम्मेलन होने वाला है।
अच्छा, इससे क्या लगता है कि भाजपा पर फर्क पड़ेगा? कहीं कहीं नहीं नहीं, वो तो कहते हैं कि ब्राह्मण हमारा है, वो तो कहते हैं ब्राह्मण हमारा है ना।
अरे भाजपा यार मरे, कहाँ आप भाजपा सपा मेरा भाई, मेरा भाई मरा। आप बताओ पत्रकार महोदय, सुनिए, आप खेत में काम करते, पत्रकार ना होते, पढ़े लिखे, एक जनेऊ लगाते, खेत जोते होते, बगल आपके भाई को फावड़े से एक व्यक्ति आके पड़ोसी काट देता, आप उस समय क्या करते? पत्रकारिता करते। मेरे भाई को मार दिए हैं, जो करना चाहिए हम करेंगे। हमें न सरकार का संरक्षण चाहिए ना हम कमजोर। और एक बात बता दें, हमको अपने भाइयों के अलावा किसी साले पे भरोसा नहीं।
न्याय पर भरोसा नहीं अब, पुलिस पर भरोसा नहीं, न्याय पर भरोसा नहीं।
यही ना होते तो दुर्घटना दिखाते।
बिल्कुल
एक लाइन की बात, यही हमारी ताकत। मेरे और बता दें, मैं किसी पे जाना नहीं चाहता, क्योंकि हमने गलती की। हंड्रेड परसेंट वोट हमने दिया, हमें किसी दूसरे से उम्मीद भी नहीं है। हमने जिसे वोट दिया, यद्यपि टेलीफोन पर संघर्ष लोग कर रहे हैं, हमारे साथ हमारे सांसद, हमारे माननीय विधायक, मुख्यमंत्री से मिले, मुख्यमंत्री ने भी यह चीज़ कहा पूरा न्याय होना चाहिए, इनकी छः मांगे, हंड्रेड परसेंट शस्त्र लाइसेंस और सब मांगी गई भी हैं, इसलिए थोड़ा सा आक्रोश कम है। लेकिन फिर बता दें, हमें अब अपनी भुजाओं पे, अपने भाइयों पर भरोसा है। आप सबका एहसान ब्राह्मण समाज आजीवन मानेगा। आप बात ना उठाते तो हमारा संदेश ना जाता।
ब्राह्मण बधुआ मजदूर नहीं है, ब्राह्मण एक ताकत है, ब्राह्मण इसका बदला लेके रहेगा। सरकार हिल जाएगी, सरकार गिरा देंगे। जब तक जो इनकाउंटर नहीं किया जाएगा तब तक हम लोग पीछे नहीं हटेंगे।
कहीं नहीं डरते, ये ब्राह्मण कभी नहीं डरता, केवल सहानुभूति बरतता है।
कहीं नहीं, कहीं डरते। हाँ, हाँ,
ब्राह्मण केवल सहानुभूति बरतता है और कहीं नहीं।
बस सहानुभूत, लेकिन अब अब सहानुभूत नहीं रह गई है।